धर्मेंद्र केवल कृष्ण देओल जन्म 8 दिसंबर 1935 एक भारतीय अभिनेता, निर्माता और राजनीतिज्ञ हैं, जो मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों के साथ साथ कुछ पंजाबी फिल्मों में अपने काम के लिए जाने जाते हैं। कभी-कभी बॉलीवुड के ही मैन के उपनाम से जाने जाने वाले धर्मेंद्र को अपने समय के सबसे खूबसूरत भारतीय अभिनेताओं में से एक माना जाता है। उन्हें 2012 में भारत सरकार से पद्म भूषण, भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला। धर्मेंद्र ने अपने लंबे करियर में 300 से अधिक फिल्मों में काम किया है। उन्हें हिंदी सिनेमा के इतिहास में सबसे सफल अभिनेताओं में से एक माना जाता है। 1960 के दशक के मध्य में आई मिलन की बेला, काजल, फूल और पत्थर, आए दिन बहार के जैसी फिल्मों से लोकप्रियता हासिल की।
मैं, मैं सोच रहा था ये आग भी क्या चीज बनाई है बनाने वाले ने।
आग? क्या मतलब?
मेरा मतलब है जिंदा रहने के लिए कितनी जरूरी है ये।
रुपए का चेक लेगी।
बीस हजार।
बीस हजार? किस खुशी में? सारी हवेली कर दो ना उसके नाम।
या पैमाने से पी।
अरे तुम अंदर।
राह पर उनको लगा लाए तो हैं बातों में, और खुल जाएंगे दो चार मुलाकातों में।
बाद के वर्षों में उन्होंने अधिक स्टारडम हासिल किया। हिंदी फिल्मों में अपनी कई ऑनस्क्रीन भूमिकाओं के लिए उन्हें भारत का गरम धर्म कहा गया। उन्होंने 1960 के दशक से 80 के दशक तक लगातार शीर्ष कमाई वाली हिंदी फिल्मों में अभिनय किया, जैसे आंखें, शिकार, आया सावन झूम के, जीवन मृत्यु, तुम हंसी मैं जवान, शराफत, मेरा गांव मेरा देश, सीता और गीता, समाधि, राजा जानी, जुगनू, यादों की बारात, कहानी किस्मत की, लोफर, दोस्त, शोले, प्रतिज्ञा, चरस, धर्मवीर, चाचा भतीजा, राम बलराम, कातिलों के कातिल, गजब, नौकर बीवी का, गुलामी, इंसानियत के दुश्मन, लोहा, हुकूमत, आग हाय आग, ऐलान जंग और तहलका। उन्होंने बंदिनी में एक जेल डॉक्टर, हकीकत में एक सैनिक, अनुपमा में एक लेखक, सत्यकाम में एक धर्मी व्यक्ति और चुपके चुपके में एक प्रोफेसर की भूमिका के लिए आलोचनात्मक प्रशंसा अर्जित की।
कल्याणी, मुझे तुम्हारे बीते दिनों से नहीं, तुम्हारे आज से मतलब है। अगर आज भी तुम मेरे मन की आवाज नहीं सुन सकती तो मैं इंतजार करूंगा।
नहीं, नहीं, ऐसा नहीं होगा, मुझे माफ कर दीजिए।
Yes daddy.
तुमने मम्मी को खत लिख दिया?
हाँ डैडी, लिख दिया है, आज ही पोस्ट कर दूंगा।
Very good.
बाबू।
दुख सहने की हिम्मत है तो दुख देने की हिम्मत भी होनी चाहिए।
सर, जिंदा रहने के लिए बहुत सी चीजों के साथ सुलह तो करनी ही पड़ती है।
नहीं, नहीं।
इतने दिनों से एक ही नाम तो सुन रहा हूँ, हमारे जीजा जी ये हैं, हमारे जीजा जी वो हैं, आज जीजा जी को कॉल आया था, जीजा जी को चिट्ठी लिखनी है, जीजा जी ने ये कहा, आपने जीजा से वो कहना है।
इतने जलते क्यों हैं जीजा जी से?
पता नहीं क्या अफलातूनी चीज है।
उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्हें बॉलीवुड में उनके योगदान के लिए Filmfare lifetime achievement award मिला।
Ladies and gentlemen,
Dharmendra की पहली शादी उन्नीस सौ चौवन में 19 साल की उम्र में प्रकाश कौर से हुई थी, जब उन्होंने फिल्मों में कदम नहीं रखा था। इस शादी से उनके दो बेटे हुए, सनी देओल और बॉबी देओल, दोनों सफल फिल्म अभिनेता। बॉम्बे जाने और फिल्म व्यवसाय में आने के बाद धर्मेंद्र ने हेमा मालिनी से शादी की, जो उस समय विवादों से घिरी हुई थी। अफवाह थी कि इस शादी के लिए धर्मेंद्र और हेमा मालिनी ने इस्लाम धर्म अपना लिया था। इस तथ्य को तब से दोनों ने नकार दिया है। उन्होंने और मालिनी ने 1970 के दशक की शुरुआत में शोले सहित कई फिल्मों में एक साथ अभिनय किया। 2011 में उन्होंने अपने बेटों के साथ यमला पगला दीवाना में फिर से अभिनय किया, जो 14 जनवरी 2011 को रिलीज हुई थी।